जय हिंद प्यारे साथियों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं एसएससी जीडी कांस्टेबल 2022-23 की वर्तमान भर्ती के बारे में और इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं आपके फाइनल कट ऑफ के बारे में और मेडिकल डेट के बारे में। क्योंकि बच्चे अब मेडिकल के लिए तो क्वालिफाई हो गए, लेकिन यहाँ हर एक कैंडिडेट ये जानना चाहता है कि चलो यहाँ तक तो आ गए, इसके बाद क्या हमारा सिलेक्शन हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। तो आपके सभी सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे। साथ ही में बहुत सारे बच्चे ऐसे भी वीडियो देख रहे होंगे जो जानना चाहते होंगे कि क्या इसकी कोई सेकंड मेरिट लिस्ट आएगी, तो उनके जवाब जो भी हैं, उनके सवाल जो भी हैं, उनका पूरा आंसर आप सभी को मिल जाएगा। तो आप वीडियो को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखें और वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं और आप सभी को पूरी इंफॉर्मेशन देते हैं। तो देखिए, आप सभी को ये तो पता ही है कि कितने कैंडिडेट यहाँ पे क्वालिफाई हुए हैं, क्योंकि आप सभी ने यहाँ से भी इसका जो डेटा है वो यहाँ से चेक कर लिया होगा। यहाँ पे पूरे कैंडिडेट बताए गए कि कितने कैंडिडेट फिजिकल में पास हुए, कितनों को यहाँ पे क्वालिफाई किया गया है। तो मैंने ये वाले कैंडिडेट भी टोटल यहाँ पे ऐड कर लिए हैं, आपके एनसीबी वाले और एसएसएफ वाले। तो इन सभी कैंडिडेट को मिला के मैंने पूरी डिटेल आप सभी को बताऊंगा, जिसमें आप सभी देख सकते हैं यहाँ पे एनसीबी और एसएसएफ को छोड़कर यहाँ पे नौ हजार छह सौ सत्ताईस कैंडिडेट पास हुए हैं फीमेल कैंडिडेट। बाकी का मेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे कुछ एसएसएफ के कैंडिडेट हैं जो कि यहाँ पे क्वालिफाई हैं। बाकी के और कैंडिडेट ये आपके इक्यासी हजार आठ सौ नवासी हो जाएंगे। तो इन सभी कैंडिडेट को मैंने एक ही जगह पे जोड़ लिया है, ऐड कर लिया है, जिसके बाद मैं आपको पूरी चीजें क्लियर कर दूंगा। यहाँ पे आते हैं तो देखिए, यहाँ पे ये दो हज़ार बाईस यानी कि अभी वाली जो भर्ती है उसका डेटा यहाँ पे मैं आप सभी को बता रहा हूँ, जिसमें बताया गया कि कैंडिडेट कितने पीएसटी एंड पीईटी के लिए शॉर्ट लिस्टेड हुए, कितनों का यहाँ पे कंडक्ट हुआ, कितने एब्सेंट हुए, कितने प्रेजेंट हुए, कितने नॉट क्वालिफाइड और कितने क्वालिफाइड। यानी कि जो बच्चे फिजिकल में क्वालिफाइड हुए उनकी संख्या एक लाख छियालीस हजार नौ सौ बानवे, जिसमें से डीएमई के लिए मात्र बानवे हजार आठ सौ बीस कैंडिडेट को ही क्वालिफाई किया गया है। बाकी के लगभग आठ हजार यानी कि चौवन हजार कैंडिडेट लगभग यहाँ पे फेल हो गए, लगभग चौवन हजार कैंडिडेट, यानी कि चौवन हजार कैंडिडेट को फेल करने के लिए जो आपकी कट ऑफ बढ़ी है उसका गैप आप देख सकते हैं कि कितना गैप है। अब आगे बढ़ते हैं और कुछ चीजें और मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूं। है दो हज़ार अठारह वाली भर्ती का डेटा, दो हज़ार इक्कीस वाली भर्ती में यह डेटा देखने के लिए नहीं मिला, जहां पे आपको बताया गया कि मेल एंड फीमेल का डेटा आपको बताया रखा है कि मेडिकल के लिए कितने शॉर्ट लिस्टेड किए। तो मेडिकल के लिए यहाँ पे बीस हजार सात सौ बावन कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया गया था और मेल कैंडिडेट को यहाँ पे एक लाख इकतीस हजार पांच सौ तेरह। तो फीमेल कैंडिडेट बीस हजार सात सौ बावन और मेल कैंडिडेट एक लाख इकतीस हजार पांच सौ तेरह, यानी कुल मिला के एक लाख बावन हजार दो सौ पैंसठ कैंडिडेट ऐसे थे जिन्हें डीएमई के लिए शॉर्ट लिस्टेड किया गया था। ठीक है, डीएमई के लिए यानी मेडिकल के लिए ये कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड हुए थे। अब इसमें से नॉट क्वालिफाइड कैंडिडेट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं बयालीस हजार सात कैंडिडेट ऐसे थे जो कि डीएमई में फेल हो गए, यानी कि मेडिकल एग्जामिनेशन हुआ तो मेडिकल एग्जामिनेशन में फेल हो गए। बाकी के टोटल जो कैंडिडेट डीएमई और आरएमई दोनों को मिला के जो कैंडिडेट क्वालिफाई हो रहे हैं वो एक लाख नौ हजार पांच सौ बावन कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि आपका DME, RME, physical, written examination सब कुछ क्वालिफाई कर चुके हैं। फाइनल मेरिट लिस्ट में से बाकी की जो वैकेंसी है उन वैकेंसी में शॉर्ट लिस्टेड करते हुए इन कैंडिडेट को पास किया जाएगा, यानी कि जितनी वैकेंसी उतने कैंडिडेट क्वालिफाई हो जाएंगे, बाकी के कैंडिडेट यहाँ पे फेल हो जाएंगे। अगर हम यहाँ पे देखें कि एक लाख बावन हजार दो सौ पैंसठ में से बयालीस हजार सात सौ तेरह कैंडिडेट मेडिकल में फेल होते हैं, तो यानी कि लगभग अट्ठाईस प्रतिशत कैंडिडेट मेडिकल में फेल हो जाते हैं। अप्रॉक्स ये संख्या मैं आप सभी को बता रहा हूं, लगभग अट्ठाईस प्रतिशत। तो हम यही मान लेते हैं कि लगभग अट्ठाईस प्रतिशत कैंडिडेट इस बार भी फेल हो जाएं। तो इसी हिसाब से हमने देखा है कि लगभग अगर हम ये माने कि एक लाख छियालीस हजार दो सौ बानवे कैंडिडेट में से बानवे हजार आठ सौ बीस कैंडिडेट को यहाँ पे क्वालिफाई किया गया है मेडिकल के लिए। जब इनका बानवे हजार आठ सौ बीस कैंडिडेट का मेडिकल होगा तो हमने पिछली भर्ती के डेटा से ये माना कि यहाँ पे अट्ठाईस प्रतिशत कैंडिडेट फेल हो सकते हैं। अगर अट्ठाईस प्रतिशत कैंडिडेट यहाँ पे फेल होते हैं तो हम ये मानते हैं कि लगभग लगभग आपके छब्बीस हजार कैंडिडेट डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, यानी डीएमई आरएमई में आपके इतने बच्चे बच्चे यहाँ पे फेल हो जाएंगे। अगर इतने बच्चे यहाँ पे फेल होते हैं ऑन एवरेज के छब्बीस हजार कैंडिडेट यहाँ पे फेल होते हैं, तो इस हिसाब से आप ये मानिए कि लगभग छियासठ हजार कैंडिडेट ऐसे होंगे जो कि यहाँ पे क्वालिफाई होंगे मेडिकल में, लगभग छियासठ हजार या छियासठ हजार आठ सौ बीस मान लीजिए, छियासठ हजार आठ सौ बीस कैंडिडेट ऐसे होंगे जो कि मेडिकल में क्वालिफाई हो जाएंगे। अब इन कैंडिडेट पे फाइनल लिस्ट बनेगी, यानी कि फाइनल मेरिट लिस्ट यहाँ पे तैयार होगी इन कैंडिडेट पे। अब फाइनल मेरिट लिस्ट के लिए अगर हम बात करें तो कुल वैकेंसी की संख्या आप सभी को पता है कि पचास हजार एक सौ सतासी आपकी कुल वैकेंसी की संख्या है, और यहाँ पे लगभग छियासठ हजार कैंडिडेट यहाँ पे क्वालिफाई हो रहे हैं, तो यानी कि सीधी सी बात है कि लगभग सोलह हजार कैंडिडेट ऐसे होंगे जो कि मेडिकल होने के बाद भी यहाँ पे कैंडिडेट फेल होंगे, यानी कि जिन कैंडिडेट को बाहर किया जाएगा सोलह हजार कैंडिडेट। अब वो सोलह हजार कैंडिडेट कौन से हो सकते हैं, कितने नंबर पे कट ऑफ यहाँ पे इंक्रीज हो सकती है, वो सारी चीजें फिर निकल के आती हैं। तो देखिए ये एक्सपेक्टेड चीजें हैं जो कि लास्ट वाली भर्ती से कंपैरिजन करके यहाँ पे निकाली है। जैसे मैं फिजिकल के लिए भी लगभग आपको बोल रहा था कि फिजिकल में लगभग एक लाख पैंतीस हजार पास होंगे, तो यहाँ पे एक लाख छियालीस हजार पास हुए हैं, हालांकि ग्यारह हजार ज्यादा हैं, लेकिन फिर भी एक्सपेक्टेड ये आइडिया रहता है। ये जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया छब्बीस हजार की जगह सत्ताईस हजार भी फेल हो सकते हैं या फिर पच्चीस हजार भी फेल हो सकते हैं। इसी तरीके से इसमें थोड़ा बहुत बदलाव आपको देखने के लिए मिलेगा, ज्यादा बदलाव देखने के लिए नहीं मिलेगा। अधिकतम आप ये मानिए कि मेडिकल में पास कैंडिडेट की संख्या अधिकतम सत्तर हजार जा सकती है, या फिर नीचे आपको चौसठ पैंसठ हजार के आसपास आपको देखने के लिए मिल सकती है, इतने के आसपास ही हमारा नंबर रहेगा। अब जब ये चीज क्लियर हो गई कि यहाँ पे फाइनल मेरिट लिस्ट में सोलह हजार कैंडिडेट को डिस्क्वालीफाई किया जाना है, अब आप ऐसे समझो कि देखो यहाँ पे एक लाख चालीस हजार कैंडिडेट आप सभी को दे रखे हैं। एक लाख चालीस हजार कैंडिडेट में से कुल बानवे हजार आठ सौ बीस कैंडिडेट को क्वालिफाई किया गया है और चौवन हजार कैंडिडेट को बाहर किया गया है। अब चौवन हजार कैंडिडेट को बाहर करने के लिए कितनी आपकी मेरिट बढ़ाई गई है आप सभी को पता होगा। अगर मैं स्टेट वाइज बात करूं तो ये पॉसिबल नहीं है कि हर एक स्टेट की मैं आपको बता पाऊं, लेकिन आपको तो पता है कि आपकी कट ऑफ कितने नंबर इंक्रीज हुई है। अब मान के चलो कि आपके स्टेट की एक एग्जांपल के लिए मान लेते हैं कि पहले आपकी कट ऑफ थी 123 और अभी आपकी कट ऑफ हो चुकी है 129। तो आप ऐसे समझिए कि यहाँ पे जो आपकी कट ऑफ इंक्रीज हुई है वो कितनी हुई है, छह नंबर यहाँ पे आपकी कट ऑफ इंक्रीज हुई है। यहाँ पे बच्चे कितने क्वालिफाई डिस्क्वालीफाई किए गए हैं, चौवन हजार, और यहाँ पे कितने डिस्क्वालीफाई करने की जरूरत है, कुल सोलह हजार, यानी कि लगभग लगभग हम माने तो तीन गुना तो आप कम से कम मान सकते हैं। यहाँ पे सत्रह हजार हो जाए तब भी हम ये मानेंगे कि तीन गुना। अगर तीन गुना से अगर आप यहाँ पे डिवाइड कर दें तो जहां छह नंबर बढ़ी है, अगर अब आगे देखा जाए तो वहां पे दो नंबर बढ़ने की संभावना है। अधिकतम मैं आपको बता रहा हूं। अब अधिकतम में दो नंबर आपको क्यों कह रहा हूं कि अधिकतम दो नंबर आपकी मेरिट इंक्रीज हो सकती है, ये स्टेट टू स्टेट वेरी करेगा। कुछ स्टेट ऐसे भी हैं जहां पे ज्यादा कट ऑफ बढ़ी है, जैसे जहां पे बारह नंबर कट ऑफ बढ़ी है वहां पे आप तीन से डिवाइड दो तो आपकी चार निकल के आएगा, यानी चार नंबर आपकी कट ऑफ इंक्रीज हो सकती है। और दूसरी चीज मैं आपको बता देता हूं ऐसा क्यों मैं आपको बोल रहा हूं, अभी आपको क्लियर हो जाएगा। देखो ऐसा समझो कि जब नीचे से आपकी कट ऑफ बढ़ती है ना, कि जैसे कि ऐसे बीस से पच्चीस नंबर अगर आपकी कट ऑफ बढ़ती है, इसके बीच में यहाँ पे हम मानते हैं एक हजार बच्चे डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं पांच नंबर बढ़ने पे। अगर पच्चीस से फिर तीस करी जाए तो एक हजार बच्चे नहीं होंगे, निश्चित तौर पे कमी होंगे, नौ सौ होंगे या आठ सौ होंगे, इस तरीके से बच्चे आपके होंगे। यानी कि जितनी आपकी कट ऑफ ऊपर बढ़ती जाएगी उतने कम नंबर पर अधिक कैंडिडेट निकल जाते हैं। यानी कि अभी मानो कि जब एक सौ तेईस से एक सौ उनतीस आपकी कट ऑफ की गई है और यहाँ पे चौवन हजार कैंडिडेट को डिस्क्वालीफाई किया गया है, तो इसी तरीके से जब अगर अगली बार यहाँ पे तीन नंबर भी अगर आपकी बढ़ा दी जाए ना एक सौ बत्तीस, तो हो सकता है कि इतने में ही इतने बच्चे डिस्क्वालीफाई हो जाएं, क्योंकि उसका रीजन ये है कि ऊपर नंबर का वेरिएशन कम होता जाता है और कम से कम बच्चों पे, यानी कि कम नंबर पर ही काफी बच्चों में गैप हो जाता है। मैं आपको कुछ चीजें प्रैक्टिकली वे में समझाना चाह रहा हूं, जो उम्मीद कर रहा हूं कि आप समझ रहे होंगे। ऐसा जरूरी नहीं है कि दो ही नंबर आपकी इंक्रीज हो, हो सकता है कि दो की जगह आपकी चार इंक्रीज हो जाए, वो स्टेट टू स्टेट ही वेरी करेगा। जैसे फिजिकल में समझो कि कुछ कुछ जगह स्टेट में ऐसा हुआ है कि जहां पे बच्चे फिजिकल में ज्यादा क्वालिफाई हुए हैं तो वहां की कट ऑफ भी ज्यादा गई है। सेम इसी तरीके से जब आपका मेडिकल होगा तो मेडिकल में अगर आपकी स्टेट में बच्चे ज्यादा क्वालिफाई होंगे तो निश्चित तौर पे आपकी कट ऑफ भी ज्यादा जाएगी। तो ये सारी चीजें हैं, जब आपको ये देखने के लिए मिलेगा तो आपकी जो कट ऑफ होगी वो अभी ये उम्मीद नहीं है कि बहुत ज्यादा कट ऑफ इंक्रीज हो, लेकिन मैं आपको फिर कह रहा हूं कि कट ऑफ तो इंक्रीज होगी, ये स्वाभाविक रूप से चीजें एकदम सच है। अगर आप इसे पहले एक्सेप्ट कर लोगे तो ज्यादा अच्छा है। जैसे कि मान के चलो स्टार्टिंग में जब आपकी वैकेंसी आई थी तो पचास लाख फॉर्म भरे। मैं एग्जाम्पल के लिए आपको सिर्फ एक चीज बता रहा हूं, पचास लाख फॉर्म भरे, आप सभी जानते हैं कि केवल पचास हजार वैकेंसी है। तो ये तो भाई पहले से ही क्लियर है कि पचास हजार लड़के ही सेलेक्ट होने हैं, बाकी के उनचास लाख पचास हजार कैंडिडेट डिस्क्वालीफाई होंगे। ये चीज पहले से तय थी। तो इस चीज में आपको इसे एक्सेप्ट करना पड़ेगा और इसके साथ साथ चलना पड़ेगा। आगे भी अभी आप सभी को पता है कि जितने कैंडिडेट क्वालिफाई हुए, बानवे हजार कुछ जो कैंडिडेट क्वालिफाई हो रखे हैं यहाँ पे टोटल बानवे हजार आठ सौ बीस कैंडिडेट में से अधिकतम पचास हजार एक सौ सतासी कैंडिडेट की ही जॉब लगेगी। बाकी के जो लगभग चालीस बयालीस हजार कैंडिडेट हैं उन्हें डिस्क्वालीफाई होना पड़ेगा। कोई बच्चा डीएमई में डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, कोई आरएमए में डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, बाकी के बचे बच्चे हुए फाइनल मेरिट लिस्ट में छटना तय है। तो जिसने ज्यादा मेहनत की है, जिसके ज्यादा नंबर हैं, निश्चित तौर पे उसी का सिलेक्शन होना है। तो उम्मीद कर रहा हूं कि ये चीजें आप सभी को एकदम से क्लियर हो गई होंगी। ज्यादा हताश ना हो कि मेरे नंबर दो नंबर ज्यादा है, एक नंबर ज्यादा है, मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, ये कोई भी तय नहीं कर सकता। हो सकता है कि बहुत बार जब ज्यादा नंबर बढ़ने की उम्मीद हो कि भाई इतने नंबर बढ़ जाएगी, तब आपके कम नंबर पे ही आपका सिलेक्शन हो जाए। तो अगर आपका चाहे एक नंबर ज्यादा है, चाहे आधा नंबर ज्यादा है या पॉइंट वन जीरो ही ज्यादा है, अगर आप मेडिकल के लिए क्वालिफाई हैं तो अपने आप पर उम्मीद रखकर आप मेडिकल देने जाएं। बाकी की जो भी होगा, जो भी आगे प्रोसेस होगा वो तो देखा जाएगा, क्योंकि आपने उम्मीद पर ही तो आप यहां तक आए, अपनी मेहनत की बदौलत यहां तक आए। कम से कम कुछ नहीं मिलेगा तो अनुभव तो आपको मिलेगा। पहली बार आप अपना मेडिकल करवाएंगे तो ये बहुत बड़ी चीज होती है। अगर आप इसे समझेंगे तो डेफिनेटली आपको इसके जो परिणाम होंगे, रिजल्ट होंगे, वो भी पॉजिटिव देखने के लिए मिलेंगे। तो सारी चीजें छोड़ के सिर्फ अपने मेडिकल की तरफ फोकस रखिए। अब लास्ट में जो बात आती है वो आती है कि मेडिकल फिर कब तक कंडक्ट हो सकता है। तो देखो मैं आपको बता रहा हूं, लगभग जो मुझे लग रहा है बीस जुलाई के आसपास आपका मेडिकल कंडक्ट होने वाला है। लगभग बीस जुलाई में आप सभी को ये बोल रहा हूं, एक आध दो दिन आगे पीछे आप सभी को क्लियर हो जाएगा। उम्मीद है कि जल्दी इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी रिलीज हो जाएगा और बीस जुलाई के आसपास से आपका मेडिकल स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। तो सभी बच्चे अपनी पूरी तैयारी रखिए, जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह में प्रॉब्लम है, कुछ भी प्रॉब्लम है उसे सही करवा लीजिए, ताकि आपने इतनी जो मेहनत की है वो मेहनत आपकी वेस्ट ना जाए। उम्मीद कर रहा हूं कि सारी चीजें आप सभी को यहां पे क्लियर हुई होंगी। कट ऑफ का चक्कर छोड़ के सिर्फ मेडिकल के लिए तैयार रहिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।